October 2023 में सबसे ज्यादा बिकने वाली एसयूवीज की लिस्ट सामने आ चुकी है, जहां October महीने में Top 10 Selling SUVs की लिस्ट में काफी फेरबदल देखने को मिल रहा है। पिछले महीने जिस मॉडल के सिर पर नंबर वन का ताज सजा वो है टाटा नेक्सॉन। टाटा नेक्सॉन फेसलिफ्ट के लॉन्च होने के बाद ये लगातार दूसरा महीना है जब टाटा नेक्सॉन एसयूवीज की लिस्ट में नंबर वन की पोजीशन पर बनी हुई है। वहीं October 2023 में दूसरे स्थान पर आई है मारुति की ब्रेजा, जहां टाटा नेक्सॉन और मारुति ब्रेजा के बीच में आठ सौ सैंतीस यूनिट्स का अंतर रहा। वहीं टाटा की पंच भी 15,000 यूनिट्स के आंकड़े को पार करके नंबर तीन की पोजीशन पर बड़ी ही स्ट्रांगली बैठी हुई है। आपको सच बताऊं तो जब Hyundai Exter लॉन्च हुई थी तो मुझे लगा था कि ये गाड़ी बड़ी जल्दी टाटा पंच को साइड लाइन कर देगी, क्योंकि Hyundai ने उस गाड़ी की हाइप ही इतनी क्रिएट कर दी थी कि हर किसी के मुंह पर एक्स्टर का ही नाम आ रहा था। अब जब एक्स्टर की बात चल ही रही है तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि Top 10 SUVs की लिस्ट में एक्स्टर का नाम कहीं भी आसपास नजर नहीं आ रहा है। Hyundai Exter ने पहले दो महीने तो जैसे तैसे करके Top 10 Selling SUVs की लिस्ट में अपनी जगह बना ली थी, लेकिन उसके बाद ये लगातार दो महीने से Top 10 Selling SUVs की लिस्ट से ही बाहर नजर आ रही है। गाइस, कंपनियां चाहे अपने प्रोडक्ट्स को जितने भी साम दाम दंड भेद लगाकर इनका महिमा मंडन कर लें, लेकिन जब ग्राहक इनको खरीदते और चलाते हैं तब इनका सच सबके सामने आ ही जाता है। तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि Hyundai ने भी एक्स्टर के साथ कुछ ऐसा ही किया था, क्योंकि Hyundai की तरफ से October के शुरू में ही एक खबर आई थी कि Hyundai Exter की बुकिंग पचहत्तर हजार यूनिट्स को क्रॉस कर चुकी है। लेकिन जब बात सेल्स फिगर्स की आती है तो कहानी कुछ और ही नजर आ रही है। तो चलिए जान लेते हैं October 2023 में इन 10 एसयूवीज ने Top 10 Selling SUVs की लिस्ट में अपनी जगह बनाई है। October 2023 में Top 10 Selling SUVs की लिस्ट में नंबर 10 पर जगह बनाई है महिंद्रा बोलेरो ने, जहां कंपनी ने October 2023 में महिंद्रा बोलेरो की बेची है नौ हजार छह सौ सैंतालीस यूनिट्स। महिंद्रा की बोलेरो एक ऐसी एसयूवी है जो हमेशा Top 10 की लिस्ट में अपनी जगह बना ही लेती है। अब बात करूं नंबर 9 पोजीशन की, तो यहां पर जगह बनाई है मारुति ग्रैंड विटारा ने, जिसकी October 2023 में कंपनी ने बेची है दस हजार आठ सौ चौंतीस यूनिट्स। ये गाड़ी भी जब से लॉन्च हुई है तब से ये Top 10 SUVs की लिस्ट में अपनी जगह बनाने में कामयाब रही है। नंबर 8 पोजीशन पर है मारुति फ्रॉन्क्स, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची हैं ग्यारह हजार तीन सौ सत्तावन यूनिट्स। इस गाड़ी ने भी लॉन्च होने के साथ ही ग्राहकों के दिलों में अपनी जगह बड़ी स्ट्रांगली बना ली है। नंबर सात पोजीशन पर डली हुई है Hyundai Venue, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची हैं ग्यारह हजार पाँच सौ इक्यासी यूनिट्स। जब से Hyundai ने वेन्यू के बेस वेरिएंट से ही सिक्स एयरबैग्स देने की घोषणा की है, तब से इसकी सेल्स में ग्रोथ देखने को मिल रही है। नंबर छह पोजीशन पर है Kia Seltos, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची है बारह हजार तीन सौ बासठ यूनिट्स। जब से Kia Seltos का फेसलिफ्ट लॉन्च हुआ है, तब से इसकी सेल्स में भी काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है और इसी का नतीजा है कि October 2023 में इस गाड़ी की बिक गई है बारह हजार तीन सौ बासठ यूनिट्स। नंबर पांच पोजीशन पर है Hyundai की क्रेटा, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची है तेरह हजार सतहत्तर यूनिट्स। नंबर चार पोजीशन पर है महिंद्रा स्कॉर्पियो, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची है तेरह हजार पाँच सौ अठहत्तर यूनिट्स। जब से महिंद्रा ने स्कॉर्पियो एन को लॉन्च किया है, तब से स्कॉर्पियो की टोटल सेल काफी बढ़ गई है, क्योंकि ग्राहकों को स्कॉर्पियो एन काफी पसंद आ रही है। अब बात करते हैं नंबर तीन पोजीशन पर बड़ी ही स्ट्रांगली अपने पांव जमा चुकी टाटा पंच की, जहां कंपनी ने टाटा पंच की October 2023 में बेची हैं पंद्रह हजार तीन सौ सत्रह यूनिट्स। टाटा पंच जब से लॉन्च हुई है, इसकी सेल्स हमेशा हर महीने दस हजार यूनिट से ऊपर ही रहती आ रही है, लेकिन पिछले दो तीन महीनों से इसकी सेल्स में भी भारी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है और ग्राहक इसे काफी पसंद और खरीद रहे हैं। नंबर टू की पोजीशन पर जगह बनाई है मारुति ब्रेजा ने, जिसकी कंपनी ने October 2023 में बेची है सोलह हजार पचास यूनिट्स। अब बात करते हैं किंग ऑफ द रिंग यानी कि नंबर वन पोजीशन पर अपनी जगह बड़ी ही स्ट्रांगली पक्की करने वाली टाटा नेक्सॉन की। तो कंपनी ने टाटा नेक्सॉन की October 2023 में बेची है सोलह हजार आठ सौ सत्तासी यूनिट्स। जब से टाटा नेक्सॉन का फेसलिफ्ट लॉन्च हुआ है, इस गाड़ी की सेल्स थमने का नाम ही नहीं ले रही है। जहां पिछले महीने इस गाड़ी की सेल्स ने पंद्रह हजार यूनिट्स क्रॉस किए थे, वहीं October के महीने में इस गाड़ी ने लगभग सत्रह हजार यूनिट्स की बिक्री कर ली है और मुझे नहीं लगता कि इस गाड़ी के सेल्स नंबर यहां पर थमने वाले हैं। आने वाले एक दो महीने में ये गाड़ी डेफिनेटली बीस हजार का आंकड़ा छूने वाली है। तो गाइज, ये थी October 2023 में सबसे ज्यादा बिकने वाली टॉप टेन SUVs की लिस्ट के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड डे।